जिश्टा लिखेंगे हमना याँ दया कर सीखाल खमा यह हमारे हिसाब में गल्दी कैसे हो गई खेल तो हमने नचाने का रचा था हम खुद कैसे नच गई कोई बात नहीं दिया भैसा यह बाजी शायद आप जीत गई से लेकिन जंग तो हम ही जीतेंगे साप चले टेड़ों मेड़ों पर बिल मा सीधों ही जावे राज करना है सुश्मा ठकरानिसा तो चाल टेड़ी कोने दिखने चाहिए सीधे चाल से मात देने होगे दिया भैसा चायद आपका पलटवार वार हे ना हो क्या जाओ मिसरेंडया, वस्ट्रीय काउंटर मूव? वस्ट्रीय की चाहिए? वस्ट्रीय की चाहिए? पलटवार वस्ट्रीय की चाहिए? आपको यह पेंटिंग सीधी लग रहे हैं? आपको प्लान किया है? वाच्छ नेक्स मूव? आपने ठीक से देखा भी ने? यह पेचा, एक पेंटिंग तक सीधी तरह से नहीं लगा सकते हैं, यह लोग तेड़े आपकी पेंटिंग नहीं, तेड़े आपके जवाब है मैं कब सबसे सवाल पूछ रहा हूँ और आप मुझे इग्नोर कर रही है? आपको यह अगला मूव क्या है? आपको यहां आभी नहीं बता सकते, कोई आगया तो दाता हो कुम फर्श कीला है समाल के पूरे सूरजगड़ में बात का निकले, इससे सेव जगनी होगा देख लिजए, चारों तरफ देख लिजए यहां पर कोई कैमराज नहीं है अब तो मुझे बताई कि आपका नेक्स पलट वाग किया है बिल्कुल नहीं हम तहीं बहार जाएंगे कहीं बहार जाएंगे तो आराम से बता देंगे ना दाता उकुम, कुछ करिए बालम जी आरो बालम जी मैं फिकर बे परवातू है अलग कुछ दोनों यू उम्र भी छोटी बड़ी सी है ना ये रिश्ता खून का ना ये फेरों से बंधा ना ही आर ना ही साथी है है रिश्ता एक जिसका नाम नहीं ना ही मतलब कोई जिसका ये रिश्ता लिखेंगे नाया मिस्टर इंडिया बस बहुत हो गया अब तु मुझे पता दीजी कि आपका अगला पलेट वार क्या है पिछले दो मिरिट में इतना कुछ हो गया दूप से बारिश हो गई और आप है कि अभी भी वही अटके हुए है आपकी गल्सी दिए और आप मुझे ब्लेम कर रही है और एक और बात अगर आप पैनिक ने होते और इतना चिलाती ने ना तो इससाब कुछ होता ही नहीं गल्ती आपकी और मुझ में चिला रही है रिली? सॉरी बोलना तो दूर की बास आप इन सारी चीजों के लिए हमेसे पिना ठेगा रहे है अब इससे इनना अब तो हम आपको कभी बताएंगे ही नहीं कि हमारा पलट वार क्या है ठीक है मत बताइए और बाइदे वे इस नोट पलट वार इस पलट वार नई काया सोने की बार बार नहीं होने की दिया बायसा ये काच के टुकडे समेटना आसान से लेकिन परिवार के इग्जद के जो टुकडे हुए से वो आप ही को संभालना वादा आपने किया था 15 दिनों का वक्त मांगा था आपने कातिल को पकड़ने के लिए इसलिए हम आपको यहां ले आए याद है ना? हम आपको जानते से आप कुछ नहीं बोले आपने तो सोच भी लेया होगा कि आपका अगला दाओ क्या होगा है ना बाइसा हमें अपना वादा अच्छी तरह से याद है छोटी डख्राणी सा हम पीछे नहीं अटेंगे हमें बहुत डल लग रहा रगू दिया बाइसा ने सबके सामने अलान कर दिया है कि उनकी नजर घर की सारी और तो पर है ये खेल में निया खिलाडी कौन है जो मासा हुकम को फसाना चाता है ये तो हमें भी समझ में नहीं आ रहा अचा सुनिये अब पहले से जादा होशयार रहना पड़ेगा हम पता लगाने की कोशिश करते हैं कि दिया बाइसा आगे करने के अवाली है आप भी यही कीजिए जापता कोई क्लू मिल जाए पता तो करना होगा जापता के अापता है वताओ? सहाँ प्ảiणा है धर तो का व nutzen स्फ़स्ट भी नुओ अरे दाता होकुम आप यहां कहिए ना कुछ काम था आप एडूकेटिड है ना पढ़ी लिया होगा यह ओ यह चिट अरे पढ़ने से पहले ही उड़ गई एनिवे आप यहां आए गया है ना खुदी कह दीजे ना अरूप यह वो को अँड़ मुदी अँड़ आप यहां एंड़ आप यहां इर लाप यहां आप यहांगार वड़ा आप यह दो है कि आपको करके दिखा हूँ अरे दाता हो कुम यह सब रहने दीजे ने पहले आप जो कहने आ रहे थे वह क्या दीजे यह पजल तो हम सॉल्व कर देंगे आप सुपर इंटलिजेंट है ना हमेश्या लोगों से दो कदम आगे की सोचती है तो मुझे बताईये ना आपका अगला पलग वार क्या है ओके ओके समझ गया आप अपॉलोजी के बिना नहीं मानी है मतलब आगे से कभी भी ऐसा नहीं होगा ओके एक ही तो वर्ड है दाता हुकम इतना भी मुश्किल नहीं है आप सॉरी लिख सकते है पर बोल नहीं सकते है अब हो गया ना तो फिर बताईये ना मुझे what's your next move यहां यह हम आपकी कान में बताएंगे सुरी ड़ा गुद गुदी हो रही है कुछ समझ नहीं आपने क्या कहा फिर से कहीं कुछ समझ नहीं आ रहा है एक मिनिट अधिन का क्या मतलब होता है इंग्लिश भी भूल गया इसका मतलब है कि हमने अभी तक कुछ सोचाई नहीं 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 लेकिन फूरी फैमिली वालों के समने तो आप कह रही थी क्या आप कुछ करने वाली है हर एक बात को लिटरिल लेना जरूरी नहीं है हमने तो जूट इसलिए बुरा ताकि हमारे पलटवार के बारे में सोच के दुश्मन इतना डर जाय कि अगले प्लैन के बारे में सोच ही ना पाए इस वक्त कुछ नहीं कर सकते हैं जब तक दिया बाइसा के पलटवार का पता नहीं चलता हम अगला वार नहीं कर सकते लेकिन इस तरह ही खेल कब तक चलेगा ज्यादा देर नहीं दुश्मन चाला आखे हमें जल्द ही अपने अगला दाव खेलना होगा आपको एसे देख कर दर्द भी बहुत होता है और फखर भी बेटे है न हमारे इसलिए आपका दर्द हमसे सहा नहीं चाहता एसे का देख रहे हैं यह ताकत हमें आप से मिलती है पहनी मासा से सच कहें तो दादी सापने जेल में देख कर हमें बिलकुल अच्छा नहीं लगा बहुत ही ग्लिल्ट फील हुआ दिया भाईसा चाहे जो कुछ भी बोले हैं हम नहीं मानते की दादी सा ऐसा कुछ कर सकती है एनिवेर्स बहुत ही जल्द हम गुनेगार को पकड़ लेंगे और पर सच किया है सब के सामने आ जाएगा हाँ हाँ अब तो दिया भाईसा भी घर वापिस आ गई है अपना पलट वार तो सोच कर ही आई होंगी असलिक आती तो जरूर पकड़ा जाएगा अच्छा आप दिया भाईसा तो आपसे कुछ भी नहीं चुपाती होंगी आप दोनों साथ में काम करते हैं तो आपको तो पता ही होगा ना कि आगे दिया भाईसा क्या करने वाली है तो आपको तो पता ही होगा ना कि आगे दिया भाईसा क्या करने वाली है कुछ तो पता है होगा उनों ने कि अधिन नहीं अधिन कि अधिन मासा हम उनका आगे के प्लानिंग के बारे में कुछ भी नहीं जानते नहीं यह बताना नहीं चाहते है कि मासा कि हमें सब कि अधिन को ने तादीसा आएन याश्पना हमारा एकाम करेंगे आप हाँ जी बूले पोटेपले कॉडर के कैसेट्स ला देंगे जरा जी जरूर प्रियाको अरानिसा हमने आपकी और याश्पना की बात सुने आपके बेटे पुलिस ओफिसर से और दिया बाइसा के अच्छे दोस्त में इसलिए आपको सला दे रहे से इस तरह बात करके अपने ही बेटे के शक्त के दाइरे में मत आईए इस तरह सवाल करेंगी तो वो आपको ही गुनिगार समझ सकता है समझें आप? हॉञँ मुत अपको I love it. What's up buddy? What's going on? Hi guys. Hi. हाई और का है तेरी बोडिगाड दिया भाई सा जो मेरे पीछे पड़ा पोस के पीछे पड़े नई स्ट्राटरिजी प्लाण कर रहेंगा एक ए गेम हो जाए श्यार कुछ भी कहले बहुत डेडिकेटेड है यार इतनी डेडिकेशन सिफ ड्यूटी नहीं हो सकती ये ड्यूटी से कुछ जादा ही है और तो और उसने इतनी गहरी नहीं परके तुझे बचाया फ्रीलिंग्स तो बहुत स्ट्रॉंग है उसकी तिरे बारे में जो भी तो कहरा है इन नहीं परकेशन सिफ गहरा है यहां श्यूटी नहीं डेडिकेशन सबसे आगे हैं वो बस ठीर की तरह मुझे प्रड़क करने में ऑक्सेश्टे हूं कमोन मैं तुम इतना सीरियस कैसे हो सकते हो यार बिना किसी एमोशनल इंट्रेस्ट के कोई भी लड़की किसी लड़के के कमरे में कैसे हा सकती है शीज इंटु यू यार फिदा है तुछ पे ट्रस्ट मी शाड आप सनी इस मामले में मुझे तुम से ज़दा नौलिज है और यह से बात करके मुझे ऐसा कभी फील नहीं है वो मुझे प्रोटेक्ट कर रही है और रिस्पेक्टर फोड़ा तुम समझ नहीं रहे हो और समझना भी नहीं चाहते तु उस पे फोकस कर थोड़ा फोकस करने की जरूरत तुम्हें आजया वहाँ देखो तुम्हार गए तुम्हार गए तिया और मैं नौ ए तिया अगर जमीन है तो मैं आसमान है समंदर देखा है होराइसन जहां पे जमीन और आसमान दोनों मिल जाते हैं हूं इंट्रेस्टेंग अच्छे यातनागर में जो भी हुआ उसकी इंक्वारी जारी रखियेगा यश्वन्हा जी दिया वाइसा क्या हो सकता है पलटवार वाइसा हूं वाइसा हूं क्या वहाँ का खोगी थी आप वाइसा हूं हम चलते हैं यातनागर की इंवेस्टिकेशन कहां तक पहुच्छी बता करते हैं मेस्टर इंडिया अच्छ क्या है अच्छ अच्छ झाल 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 किंगें किद में खुवंगें कि ऐसे नहीं के रहे हैं अज कुछ खुई खुई से लग रही है एसे पहले कभी देखा नहीं होने है एनिवेज हम चलते है यार बिना किसी emotional interest के कोई भी लड़की किसी लड़के के कमरे में कैसे आ सकती है She's into you यार फिदा है तुछ पे, trust me समंदर देखा है, horizon जहां पे जमीन और आस्मान दोनों मिल जाते है नहीं, ऐसा बिलकुल नहीं हो सकता ताता हुकम को कैसे काएंगे Oh, Ajay was right इसका मतलब जमीन आस्मान भी मिल सकते है ऐसा smart बंदा हो तो तीस साल की खुबसूरत लड़की भी फिदा हो जाती है अधा हना मैं दो है नो, टबली शोर होना पड़ेगा क्योंकि यहां पे बात दिया की है तुझए कि अधिया, यहां थिए ने थिए है कि अधला जो भी शाय क्या सोच्छने आप मेरे बारे अप आप आप बहुत आप इंटेलिजिट है बहुत जिंदा दिल है एडवेंचिलर्स है यह यह सारी बाते आपकी हमें पसंद है दादाओं की सब्सक्राइब है इनको तो मैं पूरा का पूरा पसंद है इन सब की साथ साथ यह इमचौर और ना समझ भी है पेशिंस किस चिडिया को कहते है इन्हें पता ही नहीं है और हमें कई बार बहुत इरिटेट भी करते है शब्सक्राइब ख सहते है इन्हें रजथ करते है आपको तो मिध्या रड़ है इन्हें अच्छ ओड़ घू की